अगर आपके पास फोर व्हीलर यानी चार पहिए गाड़ी है और आपने फास्टैग अभी तक गाड़ी में नहीं लगाया तो आज आप जान लीजिए कि आपको मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए फास्टैग लगाना अनिवार्य हो गया है। आज आप कहीं भी जाएंगे तो आपको फास्टैग लगाना ही पड़ेगा। तो सरकार को क्यों इन मुसीबतों का सामना करना पड़ा और क्यों लगाना पड़ा फास्टैग, और आप कैसे ले सकते हैं फास्टैग, कहां से लेंगे तो आपको आसान होगी, और कौन से बैंक आपको आसानी से देंगे फास्टैग, फास्टैग के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, आप इन सारी खबरों को इस वीडियो में देखेंगे। तो मैं आपको बताऊंगा कि फास्टैग कहां मिलता है और कैसे आप आसानी से खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि आखिर फास्टैग है क्या। फास्टैग एक इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन सिस्टम है जो एक स्टिकर के रूप में होता है। ये आपको अपनी कार यानी गाड़ी की विंडशील्ड पर लगाना होगा। ये फास्टैग रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन यानी RFID technology से काम करता है। हर फास्टैग संबंधित गाड़ी की रजिस्ट्रेशन डिटेल्स के साथ जुड़ा होता है। इसे लगाने के बाद आपको टोल प्लाजा पर रुककर टोल फीस के पैसे कैश के रूप में नहीं देने होंगे। अगर गाड़ी में फास्टैग नहीं लगा हो तो चालक या मालिक को टोल प्लाजा पार करने के लिए दोगुना टोल टैक्स का जुर्माना देना होगा। सरकार की तैयारी है कि 15 फरवरी से 100% टोल फास्टैग की मदद से ही कलेक्ट किया जा सके। फिलहाल नेशनल हाईवे से जितने भी टोल टैक्स आते हैं उनमें 80% की फास्टैग से आता है। तो अब ये सवाल है कि आखिर ये काम कैसे करता है और आपके लिए कैसे ये फायदेमंद है। तो जब आप टोल प्लाजा से गुजरेंगे तो टोल प्लाजा पर लगा फास्टैग रीडर आपके फास्टैग की बारकोड को रीड करेगा। उसके बाद टोल फीस आपके बैंक अकाउंट से कट जाएगी। इसके चालू होने से टोल प्लाजा पर गाड़ियों की लंबी लंबी लाइनें नहीं लगेगी। ये फास्टैग अभी दो पहिए वाहनों के लिए नहीं है। RFID यानी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन को National Payment Corporation of India यानी NPCI ने बनाया है। तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो कहां से खरीदें और कौन से बैंक आपको सस्ते दामों में फास्टैग उपलब्ध कराएगा और कितने दिनों के लिए वैलिड होगी आपका फास्टैग, ये भी जानना जरूरी है। अगर इसे कहां से खरीदने की बात करें तो देश के किसी भी टोल प्लाजा से आप फास्टैग खरीद सकते हैं। इसके अलावा Axis bank, ICICI bank, HDFC bank, SBI, Kotak bank की ब्रांच से भी आप फास्टैग खरीद सकते हैं। पेटीएम, अमेजन, गूगल पे जैसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी आप इसे खरीद सकते हैं। इनमें से ज़्यादातर डिस्काउंट समेत अलग-अलग तरह के ऑफर भी दे रहे हैं। फास्टैग खरीदते समय आपके पास ID proof और गाड़ी का रजिस्ट्रेशन डॉक्यूमेंट्स होना जरूरी है।
लेकिन सबसे अहम बात यह है कि आखिर फास्टैग की ज़रूरत क्यों पड़ी और कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी जिससे आप फास्टैग आसानी से ले सकते हैं। बैंक को आप कौन से डॉक्यूमेंट्स देंगे, क्या आपका बैंक अकाउंट में खाता है तो आप उसे फास्टैग आसानी से ले सकते हैं या नहीं। अगर इसकी कीमत की बात करें तो फास्टैग की कीमत दो चीज़ों से तय होती है। पहला, आपकी गाड़ी कौन सी है और दूसरा, आप इसे कहां से खरीद रहे हैं। बैंकों के ऑफर के हिसाब से इसकी कीमत में कुछ अंतर मिलता है। आप जिस बैंक से फास्टैग लेते हैं वो इश्यू की फीस सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में कितना पैसा चार्ज करता है, उससे भी इसकी कीमत में अंतर आता है। हालांकि अधिकारियों का कहना है कि इसकी वन टाइम फीस दो सौ रुपये है, री इशू करने की सौ रुपये और रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट दो सौ रुपये है। एक बार खरीदा गया तो फास्टैग स्टिकर पाँच साल के लिए वैलिड होगा, लेकिन एसबीआई जैसे बैंक अनलिमिटेड वैलिडिटी का फास्टैग ऑफर कर रहा है। जैसे अगर आप पेटीएम से कार के लिए फास्टैग खरीदते हैं तो आपको इसके लिए पाँच सौ रुपये खर्च करने होंगे। तो ये तो हुई कीमत की बात, लेकिन इसके अलावा बैंक डॉक्यूमेंट्स के पास डॉक्यूमेंट्स कौन से लेके जाएंगे, बैंकों के पास कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे, इस पर भी बात कर लेते हैं। और आप इन डॉक्यूमेंट से एक भी डॉक्यूमेंट्स को यूज करके आप फास्टैग अपनी गाड़ियों में लगा सकते हैं और समय भी बचा सकते हैं। तो वो कौन से हैं डॉक्यूमेंट्स, ये भी देख लेते हैं। अगर आप बैंक से फास्टैग लेना चाहते हैं तो फास्टैग लेने के लिए आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट्स, गाड़ी की RC, passport size photo, PAN card, address और ID proof की जरूरत होगी। आप चाहें तो अपना लाइसेंस, आईडी और एड्रेस प्रूफ के रूप में जमा कर सकते हैं। अगर आप अपने बैंक से फास्टैग लेते हैं, यानी जिस बैंक से आपका अकाउंट है, तो वहां आपको सिर्फ RC ले जाने की जरूरत होगी। अगर आपकी गाड़ी में फास्टैग लगा है तो आप इससे जुड़ी हर जानकारी माई फास्टैग नाम से UPI ऐप से देख सकते हैं। इसे national highway management company limited ने तैयार किया है। ये ऐप आपकी गाड़ी के फास्टैग का स्टेटस भी बताता है। अब सवाल ये कि आखिर सरकार को क्यों मजबूर होना पड़ा फास्टैग लगाने से और इससे सरकार को क्या फ़ायदा होगा। जो सरकार आपसे टैक्स लेगी उससे सरकार कैसे लोगों के बीच में रिफंड कर सकती है या कितना टैक्स उसको कलेक्शन होगा और सिर्फ और सिर्फ फास्टैग के जरिए टोल प्लाजा टैक्स से कितना टैक्स मिलेगा, ये भी जानना बेहद जरूरी है। तो इसके लिए आपको ये समझना होगा कि सरकार इन पैसों को कितने करोड़ रुपए कलेक्शन करती है और उसका क्या करती है। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी NHAI ने 2019 में फास्टैग से टोल लेने की शुरुआत की थी। जनवरी 2021 तक देश भर में करीब दो करोड़ उनचास लाख से ज्यादा फास्टैग यूजर थे। देश के कुल टोल कलेक्शन के फास्टैग की 80% हिस्सेदारी है। जनवरी में फास्टैग के जरिए रोजाना करीब 77 करोड़ रुपए के टोल टैक्स की वसूली हुई है। एक स्टडी के मुताबिक टोल प्लाजा पर 100 फीसदी टोल कलेक्शन फास्टैग से हो तो ऐसे में फास्टैग आपको आपके समय को भी बचाता है, साथ में सरकार को टैक्स भरपाई में भी काफ़ी हद तक मदद करता है। तो ये तो हुई फास्टैग की बात, लेकिन ऐसे ही कोई अनिवार्य आपके हित की खबर और आप जिसे जानना चाहते हैं, इन तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे साथ यानी राजू कुमार झा के साथ Newstak में जुड़े रहिए। और हाँ, जरूर बताएं कि आपको कौन सी ऐसी खबरें हैं जिसकी ज़रूरत होती है और आपको उसकी जानकारी चाहिए। Newstak में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहिए Newstak.